आज आये हैं जाम मस्जिद देख सकते हैं जाम मस्जिद माशालला शाम का टाम हो रहा है और जाम मस्जिद पर कितनी रौनक है यह जाम मस्जिद का एक नमबर गेड है और यह दो नमबर गेड है जाम मस्जिद का और सामने तीन नमबर गेड है जामजीद दे सकते हैं, जामजीद है, जामजीद पानी का हो सकते हैं, जामजीद पानी के नज़ार आ रहे हैं, जामजीद दोस्तों आपको बहुत इंटरस्टिक चीज दिखाँगा यहां पर एक जो बहुत सारे लोगों को नहीं पता है, जोस्तों आज मैं दिखाँगा जामजीद पे बहुत अच्छी चीज यह है घड़ी जामजीद की बहुत परानी देख सकते हैं जामजीद की घड़ी है इसकी चावी तो नहीं है बागी इसमें चावी लगती दी दो चावी लगती दी और बहुत अच्छी घड़ी है और और कि दे सकते हैं माशाला कि तो खूश रदा रहा हूँ कितनी भीड़े जामजीद नहार के दे सकते हैं कि दे सकते हैं जामजीद बहुत अच्छे लेग रही है और इस टम हम जामजीद पे आएवे हैं और शाम को वक्त है तान साड़ पांचे एगा और हमने थी पांज़ चलो आये हैं जामजीद को थोड़ा से आप गूम लें यह पर और जामजीद को कि अँछा नदा रही है एगा कर तान हमकर हैं हमारे दूसरा न नमिल्बदर गेट है और हमारे सबसे जो चश्ट पीछे बूगली यह जो दिख रहे हैं आप पीछे घार ह शाम का टैम है अब बहुत अच्छा नजारा है और आप जामजीद पर घुमने आएं और काफी लोग आए वेश केंपे काफी रश है और काफी भीज़ है और जामजीद दिखा दें आपको यह जामजीद अपनी है और जामज पर जाती है और हम जहां नमाज पर जाती है हम उसके में गेट पर आचुके हैं और आप देखेंगे में गेट कितना शाम का ड़ा में कितना खुबस्वाद लग रहा है अंदर जुमर भी लगा हुआ है कि देख सकते हैं कि जामज देख सकते हैं जहां मस्जिद के अंदर का यहां हम सब नाज पढ़ते हैं जामज देख सकते हैं जामज देख सकते हैं कि अब पीछे हैं जेख सकते हैं तो ऑप कितनी भीड है और ये बाहर का नजार आहा जाएं दोस्तों मीना बजार है ये और मीना बजार में कितना रश है आप कई सकते हैं जूर से दूर तक पूरी पूरी भीड़ी भीड़ है, पूरा रशाइडिस्ट है, वी दे सकते हैं, यह दो नंबर गेड़ है, मीना बजार का, में सकते हैं, मस्जिद के बाहर का नजारा है,